हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज के ब्लॉग की शुरुआत अभी कर रही हूँ फ्रेंड्स दोपहर के टाइम से, और अभी मैं लंच करने के बाद में मैं आई हूँ थोड़ा सा रेस्ट करने। मैंने दवाई खाई है तो मैं आ गई हूँ, ये देखिए बिस्तरे में, और मुझे थोड़ी देर रेस्ट करना है। और फिर मेरी ना दवाई खाने के बाद थोड़ा सा रिलैक्स हो जाता है तबीयत। उसके बाद में मुझे पशु छोड़ने हैं बाहर, क्योंकि आज मौसम
तो अभी मैं थोड़ी देर रेस्ट करने के बाद में उठ चुकी हूँ, क्योंकि मुझे जाना है पशु लेकर के, उनको थोड़ी देर बाहर छोड़ना है बकरियों को। और तबीयत बिल्कुल सही नहीं है, फिर भी काम तो करना ही पड़ेगा। और अगर चेतन होता मेरे पास यहाँ पे तो बहुत ज़्यादा हेल्प करता मेरी। जब मैं थोड़ी सी बीमार हो जाती हूँ ना तो मुझे कभी वो काम नहीं करने देता, पर आज उसके बिना ये दिन भी देखने पड़ रहे हैं, सारा काम खुद करना पड़ रहा है। देखिए बिस्तरे की हालत क्या पड़ी है, मैंने इसको भी समेट के नहीं रखा है, जैसे का तैसा ही है।
तो करते हैं अपनी तैयारी जाने की। और मेरे सिर में ना बहुत ज़्यादा दर्द है, तो सबसे पहले तो मुझे धाटू ही बांधना पड़ेगा, इसके बिना तो मैं बाहर भी नहीं निकलती हूँ। और शॉल है मेरी, कहाँ पे है? गौशाला में है, जहाँ पे मैं गोबर उठा रही थी वहाँ पे है शॉल, तो उसको भी लेती हूँ और चलती हूँ। और आप लोगों से बस अब मैं चलते चलते बात करती हूँ।
और फ्रेंड्स, ये क्लिप मेरे पास आज सुबह की ही है, जब मैंने पशुओं को बाहर बांधा और उसके बाद में उनको हरी घास दी और मैं यहाँ पे आ चुकी हूँ गोबर उठाने, क्योंकि अभी अगर सुबह सुबह उठा लूँगी तो फिर ठीक रहेगा, और अगर थोड़ी देर बाद उठाएंगे तो फिर गोबर बहुत ठंडा हो जाता है, फिर बिल्कुल भी मन नहीं करता गोबर उठाने का। और ये देखिए, ये सूखी सूखी घास है, इसको मैं साइड में रख रही हूँ क्योंकि ये इनकी बिछाने वाली घास है जो आजकल हम इनके नीचे बिछा करके रखते हैं, क्योंकि सर्दी बहुत है, बहुत ही ठंडी है, तो ऐसे में पशुओं को कुछ तो चाहिए नीचे बिछाने के लिए, तो हम सूखी घास ही बिछा देते हैं अपने पशुओं के नीचे। और गोबर मैंने यहाँ से उठा लिया और मुझे अब दूसरी गौशाला में जाना है सफाई करने के लिए। और जब मेरी ये गौशाला सूख जाएगी फिर मैं ये घास फिर से यहाँ पे बिछा दूँगी, जिससे इनको बहुत ही आराम मिलता है ठंडी में।
और ये देखिए पशु बाहर है, जो इनको हरी घास ला करके मैंने दी थी ना, वो ये आधी ही खा चुके हैं और बस थोड़ी बहुत पत्तियाँ बची है इनके पास। और यहाँ पे ना गाय इसको मार रही है, इसके नीचे एक पत्ती थी घास की, इसके लिए इसने उसको उठा दिया कि भाई उठो, आपके नीचे हरी घास है। तो जब ये हरी घास खा लेंगे उसके बाद में पानी पिलाना है, पर इतनी जल्दी नहीं पिलाना क्योंकि हरी घास खिलाने के तुरंत बाद पशुओं को पानी नहीं पिलाते हैं, बीमार होने का ख़तरा रहता है पशुओं को। और यहाँ मौसम भी खुल चुका है, आज तो बिल्कुल साफ़ मौसम है। तो अब उसके बाद में फिर मुझे क्या करना है क्या नहीं करना, आगे का फिर तभी डिसाइड होगा।
तो फाइनली मैं पहुंच गई जंगल में बकरियां लेकर के और दिखाती हूँ आपको यहाँ से चारों तरफ का व्यू बहुत ही खूबसूरत है।
मेरी बकरियां कहीं भागे नहीं ना, इसके लिए मैंने इंतज़ाम करके रखा है। इनके लिए मैंने ला करके रखी है बॉटल भर के मक्की के दाने, और ये है रही बॉटल। आज मुझे इन वाली बॉटल नहीं मिली जिसमें कि दाने भर के रखते हैं, तो मैंने दवाई की बोतल धो के रखी थी कल, इसी में भर के मैं ले आई हूँ। और जब हम ना इसकी आवाज़ करते हैं तो ये फटाफट से आ जाती है, एकदम से बुला करके। तो इनके लिए मैंने जुगाड़ करके रखा है क्योंकि ये भागती है और फिर ये बुलाने से आ जाती है। ये देखो एकदम बुलाऊंगी तो सभी इकट्ठे हो जाती है। तो उन्हें क्या करना, कैमरे के पास आके हट जा पीछे। आज ये देखिए फ्रेंड्स, आज धूप लगी है, मौसम बिल्कुल साफ़ है। धूप तो लगी है पर यहाँ पे ठंडी ठंडी हवा बहुत ही तेज़ है, बहुत ही तेज़। ऐसे लगता है मानो सिर को छू रही है, बहुत तेज़ ठंडी ठंडी हवा। और मौसम साफ़ है पर थोड़े थोड़े ना बादल दिखाई दे रहे हैं दूर दूर तक। और आज चार दिन के बाद मौसम खुला है, इस तरह से साफ़ मौसम खुला है, नहीं तो चार दिन हमारे तो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो गई थी, खास करके पशुओं की, क्योंकि आजकल तो वैसे ही पत्तियां नहीं है। दिखाती हूँ आपको कि देखिए फ्रेंड्स, इनमें पत्तियां नहीं है, सब झड़ गई है और ख़त्म हो चुकी है पत्तियां। तो अब इनमें नई पत्तियां आएगी गर्मी के मौसम में, और इनके कारण आजकल पशुओं को, बकरियों को चरने के लिए भी कुछ नहीं है। और ऊपर से फिर जब बारिश होती है तो फिर और ज़्यादा दिक्कत परेशानी का सामना करना पड़ता है हमें, क्योंकि इतनी सारी पत्तियां कहाँ से लानी इनके लिए।
और मेरे साथ में आने स्टार्ट हो गए हैं ये छोटे-छोटे बच्चे भी, तो इनका भी ध्यान रखना पड़ता है। और यहाँ पे देखो मैडम ना क्या कर रही है, ये मेरे लिए है भैया, तुम्हारे लिए नहीं है ये, हटो यहाँ से।
तो इनको पता है कि बैग में क्या है, बड़ी चालाक है।
थोड़ी सी आवाज़ करी नहीं कि ये सामने से आई नहीं। चलो भागो जाओ। तो इनके लिए तो मैं अलग से ये बॉटल लेकर के आई हूँ, इसमें मक्की के दाने हैं। और ये देखिए छोटे बच्चे भी आने लगे हैं, ये भी अपनी मम्मा के साथ आ जाते हैं कभी-कभी भाग के। वैसे तो मैं इनको घर में छोड़ती हूँ, बट ये आ जाते हैं कभी-कभार भाग करके। और आज मैंने इनको पकड़ने की कोशिश की, बट ये आ गए साथ में। और अपने लिए मैं देखिए क्या लेकर के आई हूँ, दिखाती हूँ नज़दीक से। ये देखिए, ये हम जब बरसात के मौसम में हमारे यहाँ पे मक्की होती है ना, तो इसको भून करके रखते हैं, स्टोर करके रखते हैं। और आजकल सर्दियों के दिनों में इनको खाते हैं। बस मैंने अभी इसको थोड़ा सा गर्म किया था और मैं इसको लेकर के आई थी खाने के लिए। और ये देखिए इसका टेस्ट ना बिल्कुल वैसा ही होता है जैसा कि हरी मक्की के दाने हम जब खाते हैं तब उसका टेस्ट आता है, ठीक उसी तरह से इसका भी टेस्ट वैसे ही आता है। अब तो गया, वरना अभी तक ना इसका ध्यान यही था कि मैं इसको दूं कुछ खाने को। और अभी बुलाऊंगी ना तो अभी आ जाएगा। ओए कालू आजा ले, आ आ ले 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 कालू ले आजा ले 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 आजा ले कालू आजा। ये देखो बस मुझे फ़ायदा हो जाता है। और कभी-कभी ना मैं इनको झूठ भी बोल देती हूँ कि नहीं अभी नहीं है मेरे पास, चलो भागो। कभी-कभी इनको ना ठगना पड़ता है। तो देखो गुस्सा हो रहा है और बकरी को मार रहा है। <laughs> छोटे से बच्चों तेरे को क्या चाहिए? ओए नन्हे। ये देखिए पशु भी होता है प्यार का भूखा। ये भी बकरियों की तरह ही मेरे साथ साथ रहती है और मेरे पास आ जाती है दौड़ के, है ना शोरू? ये देखो, और इसको ना मैंने खुद पाला है, पाल के इतना बड़ा किया है। और ये ना डेढ़ साल की हो गई है, ये देखो। बट ये ना बहुत ज़्यादा नौटंकी बाज है, बहुत ही ज़्यादा, बच्चों की तरह नखरे करती है मेरे पास, है ना। तू कहाँ जा रही है? और बच्चों की तरह ही लड़ती है मेरे साथ में, है ना। हाथ ना वैसे कहते हैं कि हाथ गाय को चटाना चाहिए, इससे हमारी जो लकीरें होती है ना, हाथ की लकीरें, वो जाग जाती है, किस्मत है ना। बट ऐसा कुछ नहीं होता, हमारे हाथ की जो लकीरें होती है ना वो पहले से ही हमारे हाथ में होती है और पहले से ही डिसाइड होता है भगवान ने किया हुआ कि क्या होना है क्या नहीं होना। कुछ हम डिसाइड करते हैं और कुछ भगवान ने डिसाइड किया होता है। बट चटाना चाहिए, गाय हाथ चाटती है तो ऐसा कहते हैं कि हमारे जो वो ये तो मेरा भी खा लेगी। नहीं नहीं है, नहीं है मेरे पास। तो इसको मैं खा रही थी ना, इसको ये पड़ रही है, अब स्मेल आ रही है इसको, है ना, दाने की। चलो हटो, घर जाना, घर में खाना भाई, यहाँ नहीं है कुछ नहीं। भागो पर है जिसके लिए तेरे को लाया हुआ है यहाँ पे।
और देखो पशु भी आजकल कितने कमज़ोर हो गए हैं ना, बहुत कमज़ोर हो गए। और ये ना मेरे को मारना स्टार्ट कर देगी, मुझे पता है इसका। ये देख, चल जा परे को, हट जा हट जा। तूने क्या करना, तूने बनानी वीडियो। हम्म, हट जा हट जा। मुझे बहुत अच्छा लगता है, बहुत ही अच्छा लगता है पशुओं की सेवा करना, इनका काम करना। मेरी एक बहन है, उन्होंने मुझसे पूछा था कि दीदी चेतन कब आएगा वापस, तो चेतन शायद शनिवार को वापस आएगा। और आज वीरवार है, कल शुक्रवार है, परसों परसों आएगा शायद वो। और मेरे लिए ना एक दिन एक साल के बराबर हो रहा है। ऐसे लग रहा है कि घर में कुछ भी नहीं है और ना मेरा मन रोटी बनाने को कर रहा है, ना कुछ भी नहीं, ना काम करने का। क्योंकि मैंने बारह साल का हो गया वो, बारह साल भर मैंने उसको कहीं नहीं भेजा है, कहीं भी नहीं। बारह साल में मैंने उसको एक पल भी अपनी नज़रों से दूर नहीं किया है अपने बेटे को। पर आज जब इस तरह से वो गया है ना, मुझे बहुत दुख हो रहा है, बहुत ही ज़्यादा। मुझे रात को नींद नहीं आ रही है। और ना जहाँ पे वंशु को बुलाना होता है वहाँ पे मैं चेतन को बुलाती हूँ। सुबह मेरे साथ उठता था, सब कुछ मेरे साथ करता था, बट अभी मुझे बोल रहा था फ़ोन करके, मम्मी कहते ना मैं आ जाऊँगा, जल्दी आ जाऊँगा। और शाम को कह रहा था कि मम्मी अगर आपकी तबीयत ज़्यादा ख़राब है ना तो आप मुझे बता दो, मैं शाम को बस आती है तो मैं उसमें आ जाऊँगा। तो मैंने मना करी कि नहीं तो बस में मत आना, जब तुझे तेरे पापा छोड़ेंगे तो तभी आना। क्योंकि अब मैं किसका मन रखूँ, पति का या बेटे का। बस इसी मन में ना पीस पीस के मैं कभी-कभी परेशान हो जाती हूँ, इसी कसम कसम में कि अगर पति की और पति का मन रखती हूँ तो बेटा नाराज़ होता है, और अगर बेटे का मन रखती हूँ तो पति नाराज़ होता है। तो कोई बात नहीं, जिनको नाराज़ होना वो होते रहें। बट अभी अब बज रहे हैं तीन और मुझे चले जाना है घर में। और आज मैंने बनानी है मूंग दाल के भल्ले, तो वो रेसिपी मैं आपको ज़रूर शेयर करूँगी, बट आज की वीडियो में नहीं, वो आएगी कल की वीडियो में। क्योंकि आज जब घर जाऊंगी तो सब्ज़ी बनाऊंगी, दाल बनाऊंगी तो शेयर करूंगी। और आज के ब्लॉग में बस इतना ही, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए जय माता दी। आप सभी लोग अपना खूब सारा ध्यान रखिएगा, सेफ रहिएगा, सुरक्षित रहिएगा। ठंडी बहुत है, ठंडी से बच कर के रहना फ्रेंड्स।